अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। पिछले सेशंस में हमने Social Entrepreneurship को जो लीगल चैलेंजेस पेश आ सकते हैं या लीगल कंसिडरेशंस हो सकती हैं उनके बारे में बात की। उसी को आगे बढ़ाते हुए हम पाकिस्तान में Social Entrepreneurship के हवाले से जो लीगल और पॉलिसी फ्रेमवर्क्स हैं उन पर बात करेंगे। पाकिस्तान में जैसा कि इस कोर्स के दौरान आपको अंदाज़ा हुआ होगा, Social Entrepreneurship एक्टिविटी जो है वो बढ़ रही है। एक अंदाज़े के मुताबिक पाकिस्तान में तकरीबन साढ़े चार लाख सोशल एंटरप्राइजेस हैं। इनमें से 53% सिर्फ एजुकेशन सेक्टर में काम कर रही हैं। तकरीबन मोर देन 20% जो हैं वो हेल्थ सेक्टर में काम कर रही हैं और बाकी जो हैं उसमें ट्रांसपोर्ट, इंफ्रास्ट्रक्चर, एनर्जी और इस तरह के दूसरे सेक्टर्स में एक स्मॉलर रेशो जो है वो काम कर रही है। लेकिन पाकिस्तान में Social Entrepreneurship पर रिसर्च की अभी बहुत कमी है। ख़ास तौर पर पाकिस्तानी सोशल एंटरप्राइजेस के लीगल स्टेटस के ऊपर इंफॉर्मेशन नहीं मिलती। एक सोर्स इंफॉर्मेशन का जो है वो ब्रिटिश काउंसिल की एक 2016 की स्टडी है, जिसमें ब्रिटिश काउंसिल ने 143 सेल्फ आइडेंटिफाइड सोशल एंटरप्राइजेस को कांटेक्ट किया, उनका सर्वे कंडक्ट किया। What do I mean by self identified? Self identified का मतलब है कि किसी लेजिस्लेशन या रजिस्ट्रेशन की अदम मौजूदगी में जो भी ऑर्गेनाइजेशन अपने आप को सोशल एंटरप्राइज के तौर पे मुतारफ़ करवाती है वो self identified social entrepreneurship organisation है। 143 ऑर्गेनाइजेशंस जिन्हें सर्वे किया गया उनमें से 135 ने लीगल स्टेटस के क्वेश्चन पर रिस्पॉन्ड किया। उनमें से 28% ने कहा कि वो कहीं रजिस्टर्ड नहीं है, नॉट येट रजिस्टर्ड, मतलब they are working, they are making an impact, they are value adding, लेकिन वो कहीं पर भी किसी भी तरह से रजिस्टर नहीं है, वो एक लीगल एंटिटी नहीं है। उसके मुकाबले में 26% ऑर्गेनाइजेशंस ने जो सोशल एंटरप्राइजेस हैं उन्होंने अपने आप को नॉट फॉर प्रॉफिट के तौर पर इंट्रोड्यूस कराया। 41% सोशल एंटरप्राइजेस ने अपने आप को फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस कहा।
अब देखना उसमें यह है कि ये जो फार प्रॉफिट और नॉट फॉर प्रॉफिट की ब्रॉडर कैटेगरीज हैं उसके अंदर फर्दर तकसीम है। हम आगे चलकर बहुत तफसील से बात करेंगे कि फार प्रॉफिट सोशल एंटरप्राइजेस को पाकिस्तान में रजिस्ट्रेशन के हवाले से क्या अपॉर्चुनिटीज़ और क्या प्रोविजंस हैं और not for profit social enterprises जो हैं उनके लिए क्या लीगल प्रोविजंस हैं, वो किस किस्म के कवानीन को फॉलो करती हैं। लेकिन इंटरेस्टिंग बात यह है कि लीगल फ्रेमवर्क्स जो हैं वो इतने एम्बिगुअस हैं, इतने वेग हैं कि तमाम ऑर्गेनाइजेशंस अपने आप को सोशल एंटरप्राइज के तौर पे आइडेंटिफाई करती हैं, लेकिन उनकी या तो वो रजिस्टर नहीं है कहीं भी, वो लीगल एंटिटी ही नहीं है। मतलब अगर उन्हें अपने काम के दौरान, अपनी वर्किंग के दौरान कहीं कोई इशू आता है तो there is no legal way out. उनके पास कोई ऐसा रास्ता नहीं है कि कानून उनको किस तरह से सपोर्ट करे या उनके क्या लीगल ऑब्लिगेशंस बनती हैं। जबकि ज़्यादा तादाद जो है वो फार प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस अपने आप को आइडेंटिफाई करती हैं, 41%। अब इसकी जो है वो इम्प्लीकेशंस हैं सोशल एंटरप्राइजेस के जो सर्विस डिलीवरी है उसके हवाले से। ऑफ कोर्स जो आपका एक लीगल एंटिटी होना जो है, जो आपका एक कानूनी तशख़्ख़ुस है किसी ऑर्गेनाइजेशन का, वो उसकी वर्किंग को डिटरमिन करता है, उसकी जो राइट्स और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं उनको डिटरमिन करता है, उसमें जो सही और गलत के मयार हैं या जो भी उनकी एथिकल और लीगल ऑब्लिगेशंस हैं उनको मुकर्रर करता है। ऐसे में ये ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं वो कैसे काम कर सकती हैं इफ़ेक्टिवली ख़ास तौर पर। नतीजतन उनकी वर्किंग जो है वो इम्पेक्ट होती है नेगेटिवली, वो उतनी एफिशिएंट और उतनी इफ़ेक्टिव नहीं है, वो उतना वैल्यू एडिशन नहीं कर पाती अगर वो एक क्लियर लीगल एंटिटी के तौर पर मौजूद होती। दुनिया के वो ममालिक जिन्होंने Social Entrepreneurship का पोटेंशियल रिकग्नाइज़ किया है, उन मुल्कों में रिकग्निशन के हवाले से सबसे इम्पोर्टेंट स्टेप जो लिया गया है वो Social Entrepreneurship की अलग लीगल एंटिटी जो है वो डिटर्मिन करना है। फॉर एग्ज़ाम्पल यूनाइटेड किंगडम में कम्युनिटी इंटरेस्ट कंपनी के नाम से लेजिस्लेशन की गई है कि तमाम सोशल एंटरप्राइजेस जो फार प्रॉफिट हों, नॉट फॉर प्रॉफिट हों या हाइब्रिड हों, वो अपने आप को कम्युनिटी इंटरेस्ट कंपनी के तौर पर रजिस्टर करा सकते हैं और उनकी जो ऑब्लिगेशन और उनके जो राइट्स होंगे वो उस लॉ के मुताबिक होंगे जो उन्हें as a separate entity from businesses as well as from NGOs या चैरिटीज़ एक उनका कैरेक्टर मुतय्यन करते हैं। इसी तरह इटली में सोशल कोऑपरेटिव्स का कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस कराया गया। सोशल कोऑपरेटिव्स के नाम पे इस तरह के सोशल एंटरप्राइजेस को रजिस्टर किया जाता है और उसी हिसाब से उनका रोल और उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ डिटरमिन होती हैं। यूनाइटेड स्टेट्स में एक लिमिटेड लायबिलिटी जो है उसके लिहाज से कंपनीज़ को रजिस्टर किया जाता है या Social Entrepreneurship की फर्म्स को रजिस्टर किया जाता है।
इंडिया में भी प्रोविज़न मौजूद है कि सोशल एंटरप्राइजेस अपने आप को फॉर प्रॉफिट या एनजीओ से अलग एक बिल्कुल सेपरेट एंटिटी के तौर पर रजिस्टर करा सकती हैं और उसी लिहाज से उनके लिए legal provisions in terms of rights and responsibilities मौजूद हैं। स्टूडेंट्स, पाकिस्तान में जैसा कि हम सब रियलाइज़ करते हैं, इंक्रीजिंगली सोशल, इकनॉमिक और एनवायरमेंटल प्रॉब्लम्स जो हैं वो बढ़ रहे हैं। पाकिस्तान का जो सोसाइटल या सोशल फैब्रिक है वो उतना क्लोज निट नहीं रहा जितना हम कभी क्लेम करते थे। Economic crisis is looming every other day. हर दूसरे दिन हमें कोई फाइनेंशियल सेटबैक मिलता है, हमें कोई बुरी खबर सुनने को मिलती है इकोनॉमिक टर्म्स में, और एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन उसका तो कोई हमारे पास है ही नहीं जवाज़ कि हम उसको इग्नोर कर सकें। ये जो आए दिन फ्लड्स आते हैं, जो नेचुरल डिज़ास्टर्स होते हैं, ये सब के सब इंडिकेट कर रहे हैं कि पाकिस्तान एनवायरमेंटली किस कदर चैलेंज्ड और वल्नरेबल है। अगर पाकिस्तान में गवर्नमेंट जो है वो चाहती है कि सोशल एंटरप्रेन्योर्स अपना रोल करें और ये ट्रिपल बॉटम लाइन अचीव करने में गवर्नमेंट को सपोर्ट करें या सोसाइटी की हेल्प करें, तो इसके लिए ज़रूरी है कि पाकिस्तान में Social Entrepreneurship की अलग से क्लियर लीगल जो रजिस्ट्रेशन की प्रोविज़न है वो होनी चाहिए। Thank you.